नमस्कार। आपको पता है आजकल नौकरी लेना कितना कठिन है। ऐसे में रांची में इंडियन आर्मी के द्वारा डायरेक्ट बहाली का डेट अनाउंस कर दिया गया है और ये बहाली जो होना है रांची में होना है और इसमें जो डेट निकाला गया है वो पाँच अप्रैल से अठारह अप्रैल तक इसका डायरेक्ट बहाली होगी। एजुकेशन दसवीं पास रखी गई है और ये झारखंड के सभी ज़िले के लोग अप्लाई कर सकते हैं। इसमें उम्र क्या है, वेतन कितना है और ये किस तरह से इसमें बहाली होगी, सारा कुछ मैं आपको इसमें बताने वाला हूँ। तो वीडियो यदि आप देखना चाहते हैं तो पूरी देखें ताकि आपको सारी जानकारी इसमें पता चल जाए। इस वीडियो में मैं आपको आर्मी भर्ती से जुड़ी सारी जानकारी बताने वाला हूँ, जैसे कि कब से फार्म भराएगा, दौड़ कब होगा और कहाँ होगा, ऊंचाई कितना चाहिए, सीट कितना है, वेतन इसमें कितना मिलेगा, उम्र सीमा क्या है, कितना दौड़ना है, सारी जानकारी इस वीडियो में आपको ज़रूर बताएंगे। यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को subscribe कर लें ताकि मैं जब भी इस तरह से आगे वीडियो डालूं तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए और आपको सारी जानकारी मिलती रहे। जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, रांची में सेना भर्ती रैली पाँच अप्रैल से तैयारी। रांची के मोराबादी मैदान में पाँच अप्रैल से अठारह अप्रैल तक सेना भर्ती का आयोजन होगा। ओवरब्रिज के समीप भर्ती कार्यालय में सोमवार को सेना के अधिकारी ने बताया कि झारखंड के चौबीस जिला के युवक रैली में हिस्सा ले सकते हैं। और आगे बताया है कि बहाली के लिए किसी भी प्रकार की सूचना के लिए इनका जो अपना ऑफिशियल साइट है, आप इस पे जाके देख सकते हैं क्या है नहीं है। और इसके बारे में और कुछ जो जानकारी बताया गया है उसमें ये है कि रैली में भाग लेने के लिए एडमिट कार्ड इक्कीस मार्च से चार अप्रैल तक युवकों को रजिस्टर्ड ईमेल पर भेज दिया जाएगा। और दोस्तों, यदि आप इस भर्ती में शामिल होना चाहते हैं तो आपको ऑनलाइन पंजीकरण कराना पड़ेगा। तो चलिए मैं ले ले चलता हूँ आपको इसका ऑफिशियल वेबसाइट जो है और इसके लिए क्या-क्या ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स है, क्या-क्या है, सब कुछ इसका ऑफिशियल वेबसाइट पे डाला हुआ है। मैं आपको ले चलता हूँ वहाँ पे, वहाँ पे सारी डिटेल्स मैं आपको बताऊँगा। अब आप हैं इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे। जैसे यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, Ranchi Indian army rally भर्ती 2020 start from first April to fifteen April और ये गोल्डन चांस है सभी युवकों के लिए। इसमें आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि जितने भी ज़िले हैं, चौबीस ज़िले, सभी ज़िले के लोग जो है सो यहाँ पे भाग में, दौड़ में भाग ले सकते हैं। आप यहाँ पे देख पा रहे हैं इसमें जो पोस्ट डिटेल्स दिया गया है कि किस पोस्ट के लिए ये जो रैली होने वाली है। तो यहाँ पे देखिए, सोल्जर जनरल ड्यूटी के लिए यानी कि जीडी के लिए है, टेक्निकल के लिए है, सोल्जर टेक्निकल, फिर है सोल्जर टेक्निकल नर्सिंग असिस्टेंट के लिए है, क्लर्क के लिए है, स्टेनो कीपर स्टोर कीपर के लिए है, ट्रेड्समैन के लिए है और eighth pass house keeper and mess keeper के लिए भी है। तो दोस्तों टोटल यहाँ पे पोस्ट है एक दो तीन चार पाँच छः सात, यानी कि टोटल सात पोस्ट के लिए यहाँ पे vacancy निकली है और सात पोस्ट के लिए आपका दौड़ होने वाली है, बहाली में आप शामिल हो सकते हैं। आगे देखते हैं, यहाँ उम्र सीमा के बारे में बताया गया है, आयु मानदंड। तो यहाँ पे यदि आप जीडी के लिए फॉर्म भरते हैं तो आपका उम्र जो है सो इतना होना चाहिए, यानी कि एक अक्टूबर उन्नीस सौ अंठानवे से एक अप्रैल 2002 के बीच यदि आपका डेट ऑफ बर्थ है तो आप इसको भर सकते हैं। आगे है सोल्जर क्लर्क के लिए, इसके लिए जो है सो साढ़े सत्रह साल से तेईस साल रखा गया है। इसमें सोल्जर ड्यूटी के लिए है matric pass minimum thirty three and D grade है ना, और आपको जो पैंतालीस परसेंट ये सब पॉइंट जो आपको इस तरह से किस तरह से मिलेगा मार्क्स वगैरह सो इसमें बताया गया है। तो आपका इसमें उम्र भी क्लियर हो गया कि साढ़े सत्रह से तेईस साल जो है सो आपका एज होना चाहिए। यहाँ पे जैसे इसमें कितना हाइट होना चाहिए किस पोस्ट के लिए, तो यहाँ पे दिया गया है जैसे soldier, soldier technical, soldier technical, ये यही सोल्जर नर्सिंग, इसके लिए जो आपका हाइट होना चाहिए एक सौ उनहत्तर सेंटीमीटर और आपका वेट जो होना चाहिए, वजन जो होना चाहिए पचास किलो होना चाहिए। और ट्रेड्समैन के लिए जो है वो एक सौ बासठ सेंटीमीटर हाइट होना चाहिए। और दोस्तों सतहत्तर सेंटीमीटर आपका छाती होना चाहिए और पाँच सेंटीमीटर आपको फुलाना पड़ेगा, यानी कि जितना भी आपका छाती होगा, जैसे किसी का यदि एटी नाइन है, नाइन्टी है, फिर भी आपको पाँच सेंटीमीटर फुलाना पड़ेगा। और यदि आपका सेवेंटी सेवन है फिर भी आपको पाँच सेंटीमीटर फुलाना पड़ेगा। इसमें दौड़ के बारे में बताया गया है कि आपको टोटल दूरी जो है सो सोलह सौ मीटर की दूरी तय करना है। यदि आप साढ़े पाँच मिनट के अंदर यदि दौड़ जाते हैं तो आपको साठ मार्क्स दिया जाएगा। और यदि आप साढ़े पाँच मिनट से ज़्यादा लेते हैं, पाँच मिनट इकतीस सेकंड से पाँच मिनट पैंतालीस सेकंड के बीच लेते हैं, तो आपका मार्क्स कट के फोर्टी एट मार्क्स पर हो जाएगा। तो ये दौड़ के बारे में था। आपको कुछ मेडिकल इंस्ट्रक्शन के बारे में भी बता देते हैं कि मेडिकल इसमें किस तरह से लिया जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे आप क्लियर देख पा रहे होंगे, यहाँ पे लिखा है कि जो सो आपको कान जो सो एकदम पूरी तरह से साफ़ करवा के जाना है। यदि आपका कान गंदा है, उसमें गंदगी भरा है तो उसको आप पहले से साफ़ कर लें। यदि आपको किसी तरह की बीमारी है जैसे हॉर्निया, हाइड्रोसील, पाइल्स वगैरह यदि कुछ है, स्किन डिजीज है, तो उसका ट्रीटमेंट आप पहले से कर लें। और यहाँ पे लिख रहा है कि जिस दिन आपका मेडिकल होगा, यदि आप एग्जाम में पास कर जाते हैं, मेडिकल होगा, उस दिन आपको प्राइवेट पार्ट्स में जितने भी बाल है सारे हटा के जाना है और बढ़िया तरह से नहा के जाना है। और इसमें लिखा है wear clean under garments on the day of medical. और जब मेडिकल में आप जाते हैं तो आपको क्लीन अंडर गारमेंट्स पहनना है। और आगे यदि बॉडी, यदि किसी का यदि बॉडी में टैटू बना हुआ है तो ये उनके लिए है। आप वीडियो को थोड़ा सा पॉज करके यहाँ पे अच्छी तरह से पढ़ लें।
आगे जो आपका ज़रूरी कागजात हैं, आपको क्या-क्या कागज़ लेके जाना है आपको आर्मी की बहाली में। तो सबसे पहले आपको पता है कि कहीं भी आप यदि जाते हैं तो आपको एडमिट कार्ड लेके जाना है। एडमिट कार्ड के बारे में लिखा है कि printed on laser printer on good quality paper, यानी कि एडमिट कार्ड आपको अच्छा होगा कि आप यदि कलर एडमिट कार्ड लेके जाते हैं तो आपके लिए बेटर होगा। यहाँ पे फोटोग्राफ भी आपको लेके जाना है और टोटल 20 पीस फोटोग्राफ लेके जाना है। और पहले से आप इसको अटेस्टेड करके नहीं लेके जाएंगे। यदि आप फ़ोटो बनाते हैं तो आप फ़ोटो क्या है कि वाइट बैकग्राउंड पे बनाएं, यानी कि पीछे का जो बैकग्राउंड होगा वो आप वाइट बैकग्राउंड पे ही बनाएं और फ़ोटो आपका 3 महीना से ज़्यादा पुराना नहीं होना चाहिए। और आगे जो है एजुकेशन सर्टिफिकेट्स के बारे में है, आपको जो है सो आपके पास जो भी एजुकेशनल सर्टिफिकेट है, फॉर एग्जांपल माध्यमिक है, इंटरमीडिएट, ग्रेजुएशन, चाहे कुछ भी है, वो आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स वहाँ पे लेके जाना है। और आगे परमानेंट रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट भी आपको लेके जाना है, जो कम से कम D M, A D M G, S D M, S D O, यानी कि डी एम, एस डी एम इनके द्वारा जो बनाया गया है वही आप लेके जाएं। यदि आपके पास नहीं बनाया हुआ तो आपके पास भी बहुत टाइम है, आप ये सब सारी डॉक्यूमेंट्स क्लियर कर लें, नहीं तो वहाँ जाके आपको फिर परेशानी होगी और आपको दौड़ में जो है सो शामिल नहीं होने दिया जाएगा। और इसके लिए आपको एक ज़रूरी चीज़ है जो कैरेक्टर सर्टिफिकेट है। Character certificate and unmarried certificate, ये आपको ध्यान देना है। अनमैरिड आप यहाँ ये आप इसको कहाँ से ले सकते हैं, जैसे इसमें लिखा है कि विलेज प्रधान यानी कि मुखिया, सरपंच, चाहे वे सारे लोग जो म्यूनसिपल कॉरपोरेशन से जुड़े हुए हैं, चाहे थाना से भी आप जाके बना सकते हैं। और राउंड स्टाम्प उसमें लगा होना चाहिए, उसका स्टाम्प लगा होना चाहिए और उसमें उम्र के बारे में भी लिखा होना चाहिए कि इसका उम्र जो है सो इक्कीस साल से नीचे है और अनमेरिड है, तो ही उस सर्टिफिकेट का वैलिड होगा। और इसमें बर्थ सर्टिफिकेट का होना ज़रूरी है और आप इसको लेके ही जाएंगे। यदि आपके पास एनसीसी सर्टिफिकेट है तब उसको भी आप लेके जाएं, इसमें आपको थोड़ा बहुत राहत मिल सकती है, थोड़ा बहुत छूट मिल सकती है। यदि आप एसटी हैं तो आपको कास्ट सर्टिफिकेट लेके जाना है, जो इनके द्वारा D M, A D M, S D M, S D O, ये, ये जो है इनके द्वारा आपका कास्ट सर्टिफिकेट इशू हुआ होना चाहिए। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, और यदि अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि उनको भी पता चले कि ये जो है सो इंडियन आर्मी की बहाली होने वाली है। यदि आपके पास किसी भी तरह की डाउट हो तो आप हमें कमेंट में लिख के ज़रूर भेजें ताकि मैं उसका समाधान कर सकूं। Thanks for watching.